नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। पिछला हफ्ता सिर्फ चार दिनों का था और उन चार दिनों में हमने काफ़ी कुछ देखा। बाजार ऊपर भी गई, बाजार नीचे भी गई, हमको दिक्कत भी झेलनी पड़ी, छोटे मझेले स्टॉक्स में क्रैश भी आया, सब कुछ हमने देखा। लेकिन जो बेटर चला, जो बढ़िया काम किया, वो था हमारा SWING TRADING STOCKS। कौन से थे, कहाँ पर आपको बढ़िया परफॉर्मेंस मिली, सब कुछ आपको पिछले हफ्ते की वीडियो में बताई गई थी बात, जाकर जरूर देखिएगा। आपको ट्रेड कैसे करना है सब कुछ मैंने सिखाया हुआ है, सब कुछ आपको मिल जाएगा। आई बटन वाली वीडियो, सेटअप वाली वीडियो है, उसको जरूर देख लीजिएगा। अगर वीडियो ना मिले तो Fibonacci retracement by innocent investor search कर लीजिएगा, बोलकर सर्च कर लीजिए गूगल पर, तो आपको वीडियो मिल जाएगी। उसके बाद आप उसको देख सकते हो। मैं आपसे एक चीज़ गारंटी के साथ कह सकता हूँ दोस्त, जो भी मैं आपको SWING TRADING STOCKS provide कर रहा हूँ ना, किसी की भी पेड वीडियो से इसकी परफॉर्मेंस आप कंपेयर करके देख लीजिए। अगर 20 से 21 नहीं हो गई तो 19 नहीं होगी, बहुत रेयर सिनारियो में होगा हमारी परफॉर्मेंस किसी की SWING TRADING से 19 हो रही है। तो अगर आपको फ्री की चीज़ों पर भरोसा है तो आप आगे बढ़कर चीज़ों को लाइक किया कीजिए और सपोर्ट किया कीजिए। सपोर्ट कैसे होगा कि आप अपने आसपास भी फाइनेंशियल लिटरेसी को बढ़ावा दीजिए, लोग जो फंसते हैं फालतू स्टॉक्स में उनको बचाइए, लोगों को फाइनेंशियली अवेयर कीजिए, ये आपकी जिम्मेदारी होती है। बस यही आपका गिफ्ट होगा हमारे लिए। हम आपको सिखाकर काफ़ी कुछ ऐसे ही सीखते रहते हैं, तो आपको खुद पता है कि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हमारा बेनिफिट होना ही है, तो ये विन विन सिचुएशन होगी दोनों लोगों के लिए। अब आगे बढ़ते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, यहाँ पर हमें कोई ट्रेड नहीं मिलता है। कैसे नहीं मिलता है, सब कुछ आपको सेटअप वाली वीडियो में बात समझ में आएगी, ठीक है। उसके बाद सीएट, यहाँ पर भी हमको ट्रेड नहीं मिलता है, स्टॉक्स आपको काफ़ी दिए गए थे। जेएसडब्ल्यू स्टील, यहाँ पर हमको बाई साइड का ट्रेड मिलता है SWING TRADING में, और मैंने आपको दो परसेंट की वैल्यू भी समझाई है। स्टॉप लॉस हमारा हिट होता है, लेकिन आपको समझा देते हैं हमें यहाँ पर ट्रेड कहाँ मिलता है, ठीक। बहुत ध्यान से समझिएगा, इस स्टॉक में हमें यहीं पर ट्रेड मिल जाता है, ठीक। यहाँ पर हमको ट्रेड मिलता है और बढ़िया ट्रेड मिलता है, आप आराम से इसका ट्रेड ले सकते थे। हमको एक बढ़िया मोमेंटम भी दिख जाता है, ठीक। और मैं यहाँ पर एग्जिट नहीं कर पाता, मुझे स्टॉप लॉस देना पड़ता है। बाकी हमको सात सौ चौवन रुपये के आसपास ट्रेड मिल गया था और वहाँ से इसने दो परसेंट का हमको मोमेंटम भी दिखा दिया था। लेकिन मुझे ऐसी उम्मीद थी कि यहाँ पर बड़ा मोमेंटम आता है आता है, और उसी चक्कर में मैं यहाँ पर इंतजार करता रहा और अल्टीमेटली हमको यहाँ पर स्टॉप लॉस पे एग्जिट ही करना पड़ा। ये हमारी मजबूरी वाली, अ, एग्जिट हो गई, लेकिन स्टॉक हमने इसको भी बढ़िया पकड़ा था। जहाँ पर हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ वहाँ पर हमको दो परसेंट का टारगेट भी आया था। यहाँ पर मेरी गलती थी कि मैं यहाँ पर प्रॉफिट नहीं बुक कर पाया। सीएट और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो ट्रेड था वो एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ। रिलायंस यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ, दो परसेंट का टारगेट आया, मैंने यहाँ पर एग्जिट लिया है स्मॉल प्रॉफिट में, क्योंकि ये भी स्टॉक गिरावट वाले साइंस दिखा रहा था, लग रहा था कि ये स्टॉक बड़े बुरी तरीके से गिर सकता है, तो यहाँ पर सिचुएशन ऐसी हो गई। बाकी यहाँ पर भी हमको बाइंग साइड का ट्रेड मिला था और बढ़िया जो सोलह, सत्रह, अठारह और बीस का जो ट्रेड था ना, वो कहीं पर भी आपको ऐसा नहीं फील होने दिया कि ये स्टॉक बाजार से कमज़ोर पड़ रहा है। जो लोग स्टॉप लॉस को लॉस के पास रखे होंगे, यानी कि अगर आपने इक्कीस सौ पचास के ऊपर बाइंग की है यहाँ पर, ठीक, तो आपका स्टॉप लॉस होगा कम से कम इक्कीस सौ पैंतीस रुपये के आसपास। तो वहाँ पर तो अभी आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं किया है, बिना किसी दिक्कत के आप यहाँ पर सर्वाइव कर रहे हो आराम से। आपको यहाँ पर सिचुएशन संभालनी पड़ेगी और हो सकता है इस हफ्ते आपको फिर से ये वही लेवल दिखा दे जहां पर आपका दो परसेंट का टारगेट है। दो परसेंट यहाँ पर भी आ गया था, उसके बाद जब ये लौट रहा था तो मैंने एक परसेंट के आसपास यहाँ पर प्रॉफिट बुक करना बेटर समझा, क्योंकि यहाँ पर जो कैंडल्स बनी थी उनका बिहेवियर थोड़ा सा अलग साइड का था। तो रिलायंस मेरा प्रॉफिट वाला ट्रेड था। ये जो स्टॉक्स मैं आपको बता रहा हूँ ये पिछले हफ्ते, जैसे आज आप ये वीडियो देख रहे हो ना, पिछले हफ्ते इसी टाइम में जाइएगा, वहाँ पर आपको ये वीडियो मिलेगी, वहाँ पर देखिएगा कैसे चीज़ों को समझाया है, ज़रूर देखा कीजिए। आगे आपको ट्रेड किस पे लेना है, आई बटन पे वीडियो है पूरे सेटअप की। टाइटन, यहाँ पर तो भाई साहब क्या कमाल हुआ, क्या मज़ा आया है। बस हमें ऐसे ही ट्रेड्स चाहिए होते हैं जिनको दो परसेंट की वैल्यू नहीं पता हर हफ्ते में, क्या कहें उनके लिए, कुछ नहीं कह सकते हम। टाइटन कमाल का ट्रेड मिला, यहाँ पर भी मज़ा आया, मौज आई। उसके अलावा एच डी एफ सी यहाँ पर भी कमाल का ट्रेड मिला, यहाँ पर भी मौज आई। तो यहाँ पर, यहाँ पर मैंने दो दो परसेंट का प्रॉफिट बुक किया है टाइटन और एच डी एफ सी में। रिलायंस में अप्रॉक्सीमेटली वन परसेंट का प्रॉफिट बुक किया और जो जे एस डब्ल्यू स्टील हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ था वन पॉइंट वन परसेंट का, यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा स्टॉप लॉस मैंने इसलिए लिया था क्योंकि ये स्टॉक वोलाटाइल था और दो परसेंट पे मैंने इसीलिए यहाँ पर प्रॉफिट भी बुक नहीं किया। तो स्टॉप लॉस यहाँ पर मेरा बढ़ा गया है। रिलेटिवली मैं जब दो परसेंट का टारगेट लगाता हूँ तो एक परसेंट ही मेरा स्टॉप लॉस होता है, ठीक। उसके बाद ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करने के लिए आपको मैंने हमेशा सलाह दी हुई है। अब ये वीडियो आप लाइक कर लीजिए, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, और उसके बाद हम आपको बताएंगे अगले हफ्ते के बेहतरीन स्टॉक। एक स्टॉक है वरुण बेवरेजेस लिमिटेड। हाँ, पेप्सी पीते हो ना, पेप्सी, हाँ, तो बस वही स्टॉक है ये। बहुत बेहतरीन लेवल पे खड़ा है दोस्त। छोटे स्टॉक्स गिरे हैं, यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ा है, मुझे ऐसा लग रहा है कि कमाल हो सकता है। आई बटन वाली वीडियो देख लेना, सेटअप वाली प्लीज़, और उसके बाद ट्रेड लेकर देखना। मैं जो स्टॉक्स बता रहा हूँ, मैंने शुरुआत में बोला ना, किसी की बीस से मेरा उन्नीस नहीं होगा, इक्कीस ही होगा। और ये आप सबकी दुआ है, आप सबके जो मतलब आशीर्वाद है ना, बस उसके थ्रू है। हम कम कमाते हैं, गम नहीं कमाते हैं। सेटअप सीख लीजिए, ट्रेड लेना सीखिए। सेटअप एक बार सीखना है, उसके बाद सिर्फ स्टॉक के नाम जानिए, आप आराम से ट्रेड ले पाओगे। वरुण बेवरेजेस लिमिटेड आठ सौ दस के ऊपर आपको बढ़िया ट्रेड यहाँ पर मिल सकता है और धूम धड़ाका हो सकता है। Let's hope for the best. Coal India गिर रहा है ना, एक सौ पैंतीस का लेवल मुझे बहुत पसंद है। मतलब एक सौ पैंतीस के लेवल पर इसने जो जो संकेत हमको दिए हैं वो ऐसे दिख रहा है कि यहाँ से हो सकता है अगर रिवर्सल आए तो बड़ा आ जाए, या तो यहीं से रिवर्सल पॉसिबल होगा तो हम ट्रेड पकड़ लेंगे। अगर ये नीचे गिरना चाहता है एक सौ छब्बीस अट्ठाईस के आसपास तो हमें इंतजार करना चाहिए, जहां तक भी गिरना चाहे गिर जाए। उसके बाद जब ये पंद्रह मिनट पर रिवर्सल दिखाएगा, हमारे सेटअप पे फिट आएगा, हम ट्रेड लगाएगा। समझ गए? हाँ, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्रासिम बन गया है बेस, बन गया है। अब बाजार गैप अप करे, बहुत ऊपर खुल जाए, अवॉइड कर देना। 1500 के आसपास मिल जाए और वहाँ से ट्रेड आपको दे जाए तो हमको इसको लेना है, लेना है, लेना है। मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर कुछ कमाल हो सकता है। ट्रेड मिलेगा तो टारगेट आएगा, नहीं मिलता है अवॉइड कीजिए। स्टॉप लॉस भी अगर देता है तो ले लीजिएगा, क्योंकि बिना स्टॉप लॉस के टारगेट का मज़ा नहीं है। एस बी आई कार्ड हज़ार रुपये का लेवल है, प्लस यहाँ पर वॉल्यूम बिल्कुल ख़त्म सा है। अब अगर बड़ा प्लेयर यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ाएगा तो मोमेंटम बड़ा दिलाएगा, और वही बड़ा मोमेंटम हमको पकड़ना है। हमको बस ट्रेड सेटअप पे लेना है। सेटअप आई बटन पे फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइडेड है। और जिनको हवा पानी माता पिता की वैल्यू है वो फ्री की चीज़ों की वैल्यू करना सीखें, अदरवाइज सब आपको हमेशा यही एहसास कराएंगे कि बिना पेमेंट के तो कुछ हो ही नहीं सकता। समझ में आई बात? मुझे पता है कि फाइनेंस बहुत बड़ी ज़रूरत होती है कहीं पर भी, लेकिन ऐसा भी नहीं होता कि हमें जहाँ जो चीज़ महंगी दिखे, जो चीज़ बड़े पैसे वाली दिखे, एकदम उसके सामने झुक जाओ। समझ रहे हैं ना? 500 वाला शर्ट कभी-कभी 5000 वाले शर्ट से या मोस्ट ऑफ द केसेस में 5000 वाले कपड़े से ज़्यादा कंफर्टेबल होता है, ये तो आप जानते ही होगे, एक्सपीरियंस किए हो ना। जब आपको लंबे समय के लिए कपड़े पहनने होते हैं, कौन सा पहनते हो? 5000 वाला। मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि 5000 पहनोगे तो दिमाग उसी में लगा रहेगा, अरे 5000 का कपड़ा है ख़राब हो जाएगा, ये हो जाएगा, इसलिए क्योंकि वो कंफर्ट ही नहीं दे, दे सकता उस आपको, क्योंकि उसमें इधर मोती लगी है, उधर लड़ी लगी है, उधर झड़ी लगी है। आप पूछिएगा, जो लोग शादीशुदा होंगे वो थोड़ा सा पूछेंगे अपनी वाइफ से, ये बताओ क्या बोलते हैं आप लोग, आ, भाई मैं शादीशुदा हूँ या नहीं हूँ ये राज रहने दीजिए। बाकी आप लोग क्या बोलते हैं, डार्लिंग, डार्लिंग गंदा शब्द हो गया, नहीं नहीं मीनिंग बड़ी अच्छी है इसकी। हे प्रिय, हे मोहतरमा, और क्या, हे देवी, हे रानी, हे महारानी, ये बताइए कि आप जब 5000 वाली साड़ी पहनती हैं या 500 की साड़ी आती भी है, आती है <laughs> या जब आप 500 की साड़ी पहनती हैं तो किसमें आप ज़्यादा कंफर्टेबल फील करती हैं? और यही अपने ऊपर भी लागू करके देखिएगा। फ्री की चीज़ें जितना सस्ता आओगे ना उतना कंफर्ट बढ़ता जाता है, मेंटल कंफर्ट भी और रियल कंफर्ट भी, समझ रहे हैं। बाकी जिसको लगता है कि हाँ महंगी चीज़ों में ही कंफर्ट है वो जाए भाई, हम जब सस्ते में ही 21 की परफॉर्मेंस निकाल ले रहे हैं तो क्यों जाएंगे किसी महंगी की तरफ, समझ गए। तो इस वीडियो को देखने के बाद आई बटन वाली वीडियो देख लेना, सेटअप आपको मिल जाएगा, ट्रेड आप उस पर कीजिएगा। और जैसे पिछला हफ्ता भयंकर गया है, मतलब बुरा था हफ्ता, लोगों ने बहुत पैसा गंवाया है, और उस बीच भी अगर हमने इस सेटअप पे पैसा कमाया, मैं आपको खुद बता रहा हूँ कि हमारा जो पेड सेटअप है, डबल ii-Swinger सेटअप, वहाँ पर हमें स्टॉप लॉसेस खाने पड़े। वीडियो मैंने डाली है, जाकर देखना दोस्त। मतलब सोचिए कि फ्री ने अपना कमाल जब दिखाया तो बड़े-बड़े धुरंधर फेल हो गए। अब सोचिए कि अगर मैंने कोई सेटअप पैसा लेकर दिया है किसी को, मुझे ऐसा फील होता है कि उस वहाँ पर मैंने ज़्यादा मेहनत की है, हम लोगों ने मिल करके ज़्यादा मेहनत वहाँ पर की है, ज़्यादा बैक टेस्टिंग की है, और यहाँ पर तो बस हमने एक टेक्निकल इंडिकेटर पर बैक टेस्टिंग की और चीज़ें हो गई, समझ गए। और वहाँ पर हमने ज़्यादा बैक टेस्टिंग की इसीलिए उसका चार्ज है, लेकिन वो फेल हो गया और ये पास हो गया, है ना कमाल। तो बस यही फ़ायदा होता है किसका? जब आप अलग अलग जगहों पे डाइवर्सिफिकेशन रखते हो। एक ही चीज़ के पीछे मत उलझो कि मैं इंट्राडे ही करूँगा, मैं स्विंग ही करूँगा। अगर आपको मौका मिलता है आप सब कुछ कर लीजिए, मौका नहीं है तो केवल इन्वेस्टिंग कीजिए। अगर थोड़ा बहुत समय निकाल सकते हो तो SWING TRADING तो आप आराम से कर सकते हो। जो भी कीजिए स्ट्रैटेजी के साथ, सेटअप के साथ कीजिए, जिससे आपको ज़्यादा दिक्कत ना हो। अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक करके जाना। फ्री पोर्टफोलियो आपको कल एक मिलेगा इन्वेस्टिंग के लिए, तो वो वीडियो इससे पहले अपलोडेड है, वो भी ज़रूर देख लेना। हम आपसे मिलते हैं ढेर सारी अच्छी वाली वीडियोज़ में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। मिलेंगे फिर से। नमस्कार, आपका आभार।